नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जसवंत मेहता और फ्रेंड्स हम पढ़ रहे थे कृष्ण काव्यधारा। कृष्ण काव्यधारा में दोस्तों हमने जो कृष्ण काव्यधारा के प्रमुख कवि थे उन सभी कवियों को पढ़ लिया था। अब दोस्तों हम बात करते हैं कृष्ण काव्यधारा में लास्ट पॉइंट कृष्ण भक्ति के संप्रदाय, कि कृष्ण भक्ति के कौन कौन से संप्रदाय जो प्रमुख संप्रदाय हैं उनकी सभी की डिटेल्स हम यहाँ पर पढ़ेंगे। देखिए दोस्तों, सबसे पहला संप्रदाय है वल्लभ संप्रदाय, जिसे हम कह सकते हैं रुद्र संप्रदाय या इसी को पुष्टि मार्ग भी कहा जाता है और इसी को शुद्ध अद्वैतवाद भी कहा जाता है। चाहे आप वल्लभ संप्रदाय कहें, चाहे आप रुद्र संप्रदाय कहें, चाहे आप इसे पुष्टि मार्ग कहें या फिर आप इसे शुद्ध अद्वैतवाद कहें, बात एक ही है। देखिए दोस्तों, एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछने की संभावना होती है वो यहाँ से होती है। ये जैसे अद्वैतवाद, विशिष्ट अद्वैतवाद, शुद्ध अद्वैतवाद, इस प्रकार ये नाम आप विशेष रूप से याद रखिए। एक शुद्ध अद्वैतवाद नाम याद रखिए, एक वल्लभ संप्रदाय नाम रखें। ये दोनों एक के नाम है, चाहे आप वल्लभ संप्रदाय या शुद्ध अद्वैतवाद। तो सबसे पहले बात करें हम इस संप्रदाय के प्रवर्तक। तो दोस्तों इस संप्रदाय के प्रवर्तक हैं वल्लभ आचार्य जी। अब यदि हम बात करें वल्लभ आचार्य जी के परिचय के बारे में, तो वल्लभ आचार्य जी का जन्म हुआ 1535 विक्रमी संवत में और इनका निधन हुआ पंद्रह सौ सत्तासी विक्रमी संवत में। ये इनका जन्म काल है 1535 विक्रमी संवत, ये इनका निधन काल है पंद्रह सौ सत्तासी विक्रमी संवत। इसके अलावा इनकी जो और बाकी डिटेल है वो जन्म काल, निधन काल, इनका जन्म स्थान है, इनका जन्म स्थान है ग्राम चंपारण, जिला रायपुर, बिहार में। बिहार के चंपारण में इनका जन्म हुआ था। इनके गुरु थे विष्णु स्वामी। ये इनके गुरु का नाम है वल्लभाचार्य जी के गुरु का नाम। अब बात करें हम इनकी प्रमुख रचनाएं की, वल्लभाचार्य जी की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं। तो देखिए दोस्तों, इनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में, ये दोस्तों इनकी प्रमुख रचनाएं हैं वल्लभाचार्य जी की। इन सभी रचनाओं की हमें यहाँ पर थोड़ी सी हल्की हल्की बात करनी है वल्लभ संप्रदाय में। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं अणुभाष्य, जो इनका अधूरा ग्रंथ माना जाता है। इसके अलावा इनकी रचनाएं सुबोधिनी टीका, तत्वदीप निबंध, पूर्व मीमांसा भाष्य और श्रीमद् भागवत सूक्ष्म टीका। ये इनकी रचना आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। पहली रचना अणुभाष्य। वल्लभाचार्य ने दो प्रकार की भक्ति पद्धति बतलाई है, एक मर्यादा भक्ति और एक पुष्टि भक्ति। इनके अनुसार दो प्रकार की भक्ति पद्धति, एक मर्यादा पद्धति है और एक पुष्टि भक्ति है। जिसमें भक्त केवल ईश्वर पर आश्रित रहता है उसे पुष्टि मार्ग कहा जाता है। इनके वल्लभाचार्य जी के जो संप्रदाय का नाम है वो है पुष्टि मार्ग या वल्लभ संप्रदाय। तो ये पुष्टि मार्ग है क्या कि जिसमें भक्त केवल ईश्वर पर ही आश्रित रहता है उसे पुष्टि मार्ग कहा जाता है। वल्लभाचार्य ने पुष्टि भक्ति तक पहुंचने के लिए तीन मार्ग बताए हैं।
वल्लभाचार्य जी ने पुष्टि भक्ति तक पहुँचने के लिए तीन मार्ग बताए हैं। वो तीन मार्ग कौन कौन से देखिए, पहला मार्ग मर्यादा मार्ग, दूसरा परवा मार्ग और तीसरा पुष्टि मार्ग। ये इन्होंने तीन मार्ग बताए हैं, मर्यादा मार्ग, परवा मार्ग, पुष्टि मार्ग। मर्यादा मार्ग वो है जिसमें वेद ग्रंथों में उल्लिखित विधि निषेधों का पालन करते हुए ईश्वर को प्राप्त करने का प्रयास करना, ये मर्यादा मार्ग है कि वेद ग्रंथों में जो भी विधि, जो भी नियम निषेध जो भी बताए गए हैं उनको अपनाते हुए ईश्वर को प्राप्त करने का प्रयास करना, वो मर्यादा मार्ग कहलाता है। यानी मर्यादित मार्ग, मर्यादा में रहते हुए ईश्वर को प्राप्त करने का प्रयास करना। दूसरा है परवा मार्ग। परवा मार्ग वो होता है जिसमें व्यक्ति सांसारिक कार्य करते हुए ईश्वर को प्राप्त करने का प्रयास करता है, यानी गृहस्थ जीवन का पालन करते हुए ईश्वर को प्राप्त करने का प्रयास करता है, वो परवा मार्ग होता है। तीसरा है पुष्टि मार्ग। पुष्टि मार्ग जिसमें भक्त केवल ईश्वर पर ही आश्रित रहता है, वो पुष्टि मार्ग कहलाता है। हमने पहले भी बात की है, पुष्टि मार्ग वही होता है जिसमें भक्त केवल ईश्वर पर आश्रित रहता है। और शुक्ल जी ने इन तीनों मार्गों को तीन जीव कहकर पुकारा है। शुक्ल जी ने इन तीनों मार्गों को तीन जीवों के नाम से पुकारा है। और राजस्थान में इस संप्रदाय की मुख्य पीठ, राजस्थान में इस संप्रदाय की मुख्य पीठ ग्राम सिहाड़ा नाथ द्वारा में स्थित है। ये दोस्तों विशेष रूप से आपको याद रखना है, पीठ पूछी जा सकती है संप्रदाय की कि वल्लभ संप्रदाय के राजस्थान में मुख्य पीठ कहाँ है, तो राजस्थान में इस संप्रदाय की जो मुख्य पीठ है वो ग्राम सिहाड़ा नाथ द्वारा में स्थापित है। ये था दोस्तों वल्लभ संप्रदाय। अब हम बात करें दूसरे संप्रदाय की, निम्बार्क संप्रदाय, भेदाभेदवाद या फिर हम इसे कहते हैं द्वैताद्वैतवाद। चाहे आप भेदाभेदवाद कहें, चाहे आप निम्बार्क संप्रदाय कहें, चाहे आप द्वैताद्वैतवाद कहें, ये नाम आपको बता दिया, विशेष रूप से याद रखेंगे। उसमें आपको याद रखना था जैसे ये जो मिलते जुलते नाम हैं, द्वैताद्वैतवाद, द्वैतवाद, अद्वैतवाद, शुद्ध अद्वैतवाद, विशिष्ट अद्वैतवाद, इनको आपको याद रखना है। तो ये जो द्वैताद्वैतवाद संप्रदाय है इसके प्रवर्तक हैं दोस्तों निम्बार्काचार्य, निम्बार्क संप्रदाय के प्रवर्तक निम्बार्काचार्य। यदि हम बात करें निम्बार्काचार्य जी के बारे में तो दोस्तों निम्बार्काचार्य जी का जन्म हुआ था ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में, ये इनका जन्मकाल है। जन्म स्थान इनका निम्बापुर वेलोरी मैसूर में, मैसूर जो कि कर्नाटक में है, यहाँ इनका जन्म हुआ था। इनका मूल नाम था आरुणी या नियमानंद, ये इनका मूल नाम था आरुणी और इनके गुरु थे नारद मुनि। इनकी यदि हम रचनाओं की बात करें तो इनकी प्रमुख रचनाएं हैं श्री कृष्ण सत्वराज, प्रपन्न कल्पवल्ली, दस श्लोकी, वेदांत पारिजात सौरभ, मंत्र रहस्य षोडशी। ये निम्बार्काचार्य जी की रचनाएं हैं। और इस निम्बार्क संप्रदाय के सर्वप्रथम उपदेष्टा हंस भगवान माने जाते हैं। इस संप्रदाय के जो प्रथम उपदेष्टा माने जाते हैं वो हंस भगवान माने जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस संप्रदाय में राधा कृष्ण के युगल रूप की उपासना की जाती है। इस रूप में राधा को कृष्ण के वामांग वामांग यानी बाईं ओर, राधा को कृष्ण के बाईं ओर दर्शाया गया है और निम्बार्क आचार्य को भगवान कृष्ण के सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है। निम्बार्क आचार्य को भगवान कृष्ण के सुदर्शन चक्र का अवतार मानते हैं दोस्तों। ये था दोस्तों निम्बार्क संप्रदाय। अब निम्बार्क संप्रदाय के बाद बात करें हम, ये जो निम्बार्क संप्रदाय है दोस्तों, इस निम्बार्क संप्रदाय की राजस्थान में मुख्य पीठ सलेमाबाद जो कि अजमेर में स्थित है और इस पीठ की स्थापना आचार्य परशुराम द्वारा स्थापित की गई थी। राजस्थान में इसकी मुख्य पीठ है सलेमाबाद अजमेर में और इसकी स्थापना की गई थी आचार्य परशुराम द्वारा। और राजस्थान में इस संप्रदाय के प्रचार प्रसार का श्रेय आचार्य परशुराम को ही दिया जाता है। राजस्थान में इस संप्रदाय का प्रचार प्रसार करने वाले वो आचार्य परशुराम ही हैं। इसके बाद अगला संप्रदाय है दोस्तों, तीसरा संप्रदाय राधा वल्लभ संप्रदाय। देखिए तीसरा राधा वल्लभ संप्रदाय। इस राधा वल्लभ संप्रदाय के प्रवर्तक हैं हित हरिवंश गोस्वामी जी। यही संप्रदाय के प्रवर्तक हित हरिवंश गोस्वामी। और इस संप्रदाय में राधा को कृष्ण से बड़ा माना जाता है। ये ध्यान रखिए, राधा को कृष्ण से बड़ा मानते हैं संप्रदाय में। इस संप्रदाय के मंदिरों में राधा एवं कृष्ण दोनों की मूर्तियां नहीं मिलती, अपितु मूर्ति स्थान पर स्वर्ण पत्र पर श्री राधा अंकित रहता है। इसका सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यही है बस कि किस संप्रदाय के मंदिरों में राधा कृष्ण की मूर्तियां नहीं होती। ये राधा वल्लभ संप्रदाय ऐसा संप्रदाय है जिसमें राधा कृष्ण की मूर्तियां नहीं होती, बल्कि मूर्तियों के स्थान पर एक स्वर्ण पत्र होता है, एक सोने की एक पट्टी होती है, एक पट्टिका होती है और उस पट्टिका पर श्री राधा लिखा हुआ होता है और उसी की पूजा अर्चना की जाती है। उसे कहा जाता है गद्दी सेवा। ये और ध्यान रखें आप, इसे गद्दी सेवा कहा जाता है। जो वो स्वर्ण पट्टिका होती है उसकी जो पूजा अर्चना की जाती है वो गद्दी सेवा। तो ध्यान रखें गद्दी सेवा कौन से संप्रदाय में की जाती है, वो राधा वल्लभ संप्रदाय में ही की जाती है। और दोस्तों इस संप्रदाय के जो भक्त होते हैं वो इस संप्रदाय के भक्त तिलक के बीच में एक काली बिंदी लगाते हैं, जिसमें जो तिलक की सीधी रेखाएं हैं उन सीधे रेखाओं को कृष्ण का प्रतीक एवं काली बिंदी को राधा का प्रतीक माना जाता है। और इस संप्रदाय का प्रमुख मंदिर वृंदावन में है। राधा वल्लभ संप्रदाय का जो प्रमुख मंदिर है वो वृंदावन में है। आपको राधा वल्लभ संप्रदाय का विशेष रूप से एक क्वेश्चन याद रखना है कि किस संप्रदाय के मंदिरों में राधा कृष्ण की मूर्तियाँ नहीं मिलती हैं, वो मूर्तियाँ इसी संप्रदाय में नहीं मिलती हैं, राधा वल्लभ संप्रदाय में। इसके बाद अगला संप्रदाय दोस्तों हरिदासी संप्रदाय या सखी संप्रदाय। इस हरिदासी संप्रदाय या सखी संप्रदाय के प्रवर्तक हैं स्वामी हरिदास जी, जिनका जन्म हुआ चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में, निधन हुआ पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। इनका जन्म हुआ था वृंदावन के निकट राजपुर गांव में और इनके गुरु थे आसुधीर जी। इनके गुरु का नाम आसुधीर जी। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वो इनकी प्रमुख रचनाएं सिद्धांत पद और केलीमाल, ये दोनों इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। और माना जाता है यह निम्बार्क संप्रदाय की ही एक शाखा है, ऐसा माना जाता है, इसे निम्बार्क संप्रदाय की एक शाखा माना जाता है। और मिश्र बंधुओं ने इसे टट्टी संप्रदाय कहा है। ये ध्यान रखना कि इस संप्रदाय को, सखी संप्रदाय को या हरिदासी संप्रदाय को मिश्र बंधु टट्टी संप्रदाय कहकर पुकारते हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ एक एक दो संप्रदाय हैं जिनके नाम आपको बता रहा हूँ, प्रवर्तक के नाम बता रहा हूँ। कृष्ण भक्ति के संप्रदायों में तो एक संप्रदाय है चैतन्य संप्रदाय, जिसके प्रवर्तक हैं चैतन्य महाप्रभु। एक संप्रदाय है ब्रह्म संप्रदाय, जिसके संप्रदाय जिसके प्रवर्तक है मध्वाचार्य जी। और एक है स्मार्त संप्रदाय, जिसके प्रवर्तक है शंकराचार्य जी। यहाँ कंप्लीट होता है दोस्तों भक्ति काल में आपकी कृष्ण काव्यधारा। जो कृष्ण काव्यधारा है उस कृष्ण काव्यधारा की बात हम कर चुके हैं। देखो दोस्तों आदिकाल आपने कम्प्लीटली पढ़ लिया है। भक्ति काल में आपने सबसे पहले संत काव्य पढ़ा था। संत काव्य में सबसे प्रमुख कबीर जी को आपने पढ़ा। इसके बाद आपने सूफी काव्य पढ़ा। सूफी काव्य में आपने मलिक मोहम्मद जायसी सबसे प्रमुख पढ़ा। इसके बाद आप भक्ति काल में वो दोनों निर्गुण काव्य धारा की शाखाएं थी, संत काव्य और सूफी काव्य। अब सगुण में दो धाराएं आती हैं, कृष्ण काव्य और राम काव्य। तो कृष्ण काव्य आज हमारा कंप्लीट होता है। अब दोस्तों अगले वीडियो में, जब भी अगला वीडियो हम अपलोड करेंगे कल या फिर आगे कभी भी, तो उसमें हम बात करेंगे राम काव्य धारा की। और राम काव्य धारा कंप्लीट होते ही आपका भक्ति काल कंप्लीट। उसके बाद दोस्तों फिर हमें बात करनी है रीतिकाल और आधुनिक काल की। धन्यवाद दोस्तों, साथ में बने रहे हैं। इसी प्रकार से संपूर्ण इसी प्रकार जो साहित्य है वो हम पूरा करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।